नरेद्रमोदी के शपत गिरहन के लिए नियोता भेजा जा चुका है, शपत गिरहन समारों में साथ देशों के नियता शामिलोंगे, इसके अलावा देश के कई हस्तियां और अन्यवर्बों के लोगों को भी नियोता भेजा जा रहा है, सियासी दलों के नियताओं को भी निय नियोथे को लेकर सियासत भी करवाने लगी है। कॉंग्रेस सद्यक्ष और राजस्भनेता प्रतिपक्ष मलीकारजुन खड़के को भी न्योथा भीजा गया। दरसल नियोती को लेकर सियासी बयान बाजी की शुरुआति कॉंग्रेस सचीव जैराम रमेश ने की, जैराम रमेश के मुताबक पी-म के साथ सपत ग्रैंड समारों के लिए कॉंग्रेस निता को नियोता नहीं दिया गया है कॉंग्रेस के नियोता पॉलिटिक्स में पाकिस्तान के सुविस सुनाई देने लगे है जरा सुनिये शशीतरूर ने क्या बोल गए निमंतरन पॉलिटिक्स में ममता बैनर जी मी कूद पड़ी है उन्होंने साफ कर दिया नरेंद्र मोधी के शपत ग्रैंड में उनकी पार्ठी का कोई नीदार शामिल नहीं होगा नियोता पॉलिटिक्स पहले दिल्ली में पीम पीम का खेल भी जारी रहा एक तरफ नरेंद्र मोधी की शपत की तयारिया चल रही है पीम तीसरी बार पीम बनने की तयारी कर रहे हैं उसी बीच जेडी उनेता के इसी त्यागी से ये कहकर सभी को चौका दिया कि चुनाव नतीजों के बाद इंडिया गटबंदर ने नितीश कुमार को पीम पद का उफर दिया था सच बात तो ये है कि जो नितीश कुमार जी को सयूजक पद के लिए तयार नहीं थे वो अब उनको परधान मंतरी के ओफर दे रहे हैं यद पी ऐसी किसी भी प्रस्ताव को हम रिजक्ट कर चुके इंडिया गटबंदर के कई नेताओं ने ये प्रस्ताव दिया है कि अगर नितीश कुमार जी को हम परधान मंतरी बनाने को प्रस्ताव कि अगर ने ये ये प्यावाओन ने को भी इंडिया है